तो हेलो साथियों, आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश की प्रमुख बोलियों के बारे में, मतलब किस क्षेत्र में कौन सी बोलियाँ बोली जाती है उन उनके बारे में। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बोली है बुंदेलखंडी। तो साथियों, बुंदेलखंडी जो बोली है वो दतिया ज़िले में, गुना ज़िले में, शिवपुरी ज़िले में, मुरैना में, सागर, छतरपुर, दमोह, अशोकनगर, पन्ना, विदिशा, रायसेन, होशंगाबाद, नरसिंहपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा और बालाघाट में बुंदेलखंडी बोली बोली जाती है। कौन सी जगह? दतिया, गुना, शिवपुरी, मुरैना, सागर, छतरपुर, दमोह, अशोकनगर, पन्ना, विदिशा, रायसेन, होशंगाबाद, नरसिंहपुर, सिवनी और छिंदवाड़ा। तो साथियों, अगली बोली है निमाड़ी। निमाड़ी जो है वो खरगोन, बड़वानी, खंडवा, धार, बुरहानपुर, देवास, झाबुआ और इंदौर जिलों में बोली जाती है। निमाड़ी बोली खरगोन, बड़वानी, खंडवा, धार, बुरहानपुर, देवास और झाबुआ ज़िले में बोली जाती है और इंदौर में। फिर है बघेलखंडी। जो बघेलखंडी भाषा है या बोली है उमरिया, शहडोल, रीवा, सीधी और सिंगरौली ज़िले में बोली जाती है। बघेलखंडी भाषा बोली उमरिया, शहडोल, रीवा और सीधी सिंगरौली में बोली जाती है। फिर है ब्रिज भाषा। जो ब्रिज भाषा है वह भिंड, मुरैना, ग्वालियर में बोली जाती है। ब्रिज भाषा जो है वो भिंड, मुरैना और ग्वालियर में बोली जाती है। फिर है अगली बोली मालवीय। मालवी बोली जो है वो सीहोर, रतलाम, नीमच, मंदसौर, शाजापुर, झाबुआ, देवास, उज्जैन और इंदौर ज़िले में बोली जाती है। कहाँ कहाँ पे मालवी बोली जाती है? सीहोर, रतलाम, नीमच, मंदसौर, शाजापुर, झाबुआ, देवास, उज्जैन और इंदौर में। फिर है गोंडी। गोंडी बोली जो है बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी और होशंगाबाद ज़िले में बोली जाती है। कहाँ पर? बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी और होशंगाबाद में गोंडी बोली बोली जाती है। फिर भीली। भीली बोली जो है रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी और खरगोन ज़िले में बोली जाती है। भीली जो है रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी और खरगोन ज़िलों में बोली जाती है। फिर कोरकू जो है, कोरकू बोली जो है वो बैतूल, छिंदवाड़ा और खरगोन में बोली जाती है। कोरकू बोली कहाँ पर बोली जाती है? बैतूल, छिंदवाड़ा और खरगोन में बोली जाती है। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।